दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरीवाल की मुश्किले कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। जहां थोड़े दिन पहले ही गुजरात हाई कोल्ट ने पीएम मोदी की डिगरी दिखाने से जुड़े आदेश को खारिश कर दिया था। साथ ही केजरीवाल पर 25,000 रुपे का जुर्माना भी लगाया था। तो वहीं 15 अपरायल को गुजरात की कोल्ट ने इसी मामले में आरोपी अर्विंद केजरीवाल और संजय सिंग को अदालत में पेश होने के लिए कहा था। मामले में आज यानी 23 माई को पेशी होनी थी लेकिन अदालत में वो दोनों ही नहीं पहुँचे। जिसके बाद याचिका करता के वकील अमित नायक ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि ऐसा लगता है कि समन में ज्यादा असपश्टता नहीं थी। इसलिए आज साब ने जो ओर्डर किया था दोनों आरूपियों को हाजर रहने का नामदर कोर्ट में उसके सिलसले में आज डेट था बट देर सीम्स टू भी कुछ समन्स में क्लैरिटी नहीं है तो उससाब से साब ने जो नई जचसाब आए उन्होंने ओर्डर किया है दोनों एक्यूस जो है उनको वापिस से समन्स इशू किये जाए कंप्लेन की कॉपी के साथ प्रधान अरविंद केजरीवाल ने आयोग से कहा था कि वो CIC को अपने बारे में आवश्याग जानकारी देने के लिए तैयार है लेकिन साथ ही ये भी कहा कि पीम मोदी को उनकी शैक्षिक डिगरी के विवरण का खुलासा करने के लिए कहा जाना चाहिए गोरतलब है कि केजरीवाल के जवाब को CIC ने बतौर एक नागरिक का RTI आवेदन माना इसके बाद तकालीन मुख्य सूचना आयोक्त M. श्रीधर आचारियुलू ने प्रधान मंतरी कारियाले को दिल्ली विश्वविद्याले और गुजरात विश्वविद्याले से पिम मोदी की इस नातक और इस नातकों तर डिगरियों की विशिष्व संख्या और वर्षप्रदान करने का निर्देश दिया था यह आदेश इसलिए दिया गया था कि पिम मोदी से संबंधित कोई भी दस्तावेस खोजने और प्रदान करने में आसाली हो बहराल अब देखना ये होगा कि PM मूदी से जुड़े इस मामले में CM अर्विंद केजरिवाल और आप सांसत संजय सिंग को राहत मिलती है या नहीं फिलाल इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन मिल लिक कर जरूर बताएं देश और दुनिया की बाकी बड़ी और हम अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करने ना भूले इंडिया पबले खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाएं ताकि चैनल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक्त से पहुँच पाएं झाले वक्त से लेग्ण वक्त स्ब्सक्राइब कर सारी लेग्डेस्ट से लेगरेश चानल को और दूले अवक्त से लेग्डिया झाले को और रहन देंगें झालाएं